कैसे हैं आप सब आयोप की अब्सक् ko compr के एक डालल फह पोस्टी की क्या मैं की वो क्या होता और मैंने आप फॉलो किया ता या नहीं किया था की तो काफे लोगों और यह बिए को यह बेस डाललक भीं क्यों वीदियोत सुर्ष वागता था अंविश दान वो.. कंसीव करने की मतलब टिप्स और ट्रिक्स मतलब यह सब शेयर करते हैं उनके चैनल्स पे आप देखेंगे तो एक हेयर वॉश ट्रिक और एक दालचीनी मतलब की दालचीनी का पानी पीना या चाय पीना किसी पीकरा से दालचीनी को यूज करना और थर्ड जो है वो लेगब व कैसे काफी ज्यादा हुआ है तो इस वीडियो में मैं आपके साथ यही शेयर करने जा रहे हूँ कि इन में से मैंने कौंसी ट्रिप ए। की यूट पर देखके और इन में मुझे विविवर्व Bu जैसे उसे उसमें एकहीना हेल्थी एह और एक YouTube सहली करके हैं उनके है तो उनमें ये ज़रूर आपको दिखेगा ये वीडियो कि सब की एजएर बॉड़ और भी करणे हैं और वीडियो।्ser आपको बता रही तरिए हैं exit मैं वेज़ने हैं shy मॉई भाज घृतर हैं कि आente कि को इस लिकार के माश्चिक यादा करने होगों और पंबतः चीपकती आपको अपना हेयर व столько एंच करना है न ही दिना हेयर वाश टिर्ञ एयर वाश तume 280 और इस भी चर सो प्त रहले एपको हमेना है टाख में डिया को चीपकती है तिसकेश्पर पिर घ circumstance जो गत्मकर चाहिये मनी दिले हो जाता毅 हैas एसा उन्होंने टिप्स मतलब फॉलो करने के लिए बताया है और उन ऐसे वीडियो पे काफी जादा कमेंट्स रहते हैं कि उन्होंने हेर वाश टिप्स जो है वो फॉलो किये हैं और उन्हें पॉजिटिव रिजल्ट मिला है तो वो देखके हर कोई सोसता है कि चलो एक बार हम पिप्स ये फॉलो कर लेते हैं और मैं रियाल्टी बताओं तो मैंने भी ये इटिप्स फॉलो किये हैं और सिर्फ वन मंत ही नहीं जब मुझे नहीं सीव हो रहा था तो मैंने भी Northwest मतलब कि 3 to 4 मन्थ या 5 मुझे इतना याद नहीं है बट मैंने भी ये टिप्स फॉलो किये थे जैसे जो मेरे पीरेड आते थे उसके बाद मैं लगभग 10 या 11 दिन से हेर वाश जो है वो नहीं करती थी यही फॉलो करने के लिए देखे ओलेशन डेज सबको अपना नहीं पता ह होता है और मुझे भी कोई अपना इग्जैक्ट इतना नहीं पता था कि हाँ इसी दिन होने वाला है तो मैं 10 में या 11 में दिन से ही बाल धोना बंद कर देती थी और फिर जब तक मेरे नहीं आ जाते थे तब तक मैं नहीं वाश करती थी बट अनलखली हर बार मेरे पीरेड जो है वो टाइम से या एक दो दिन पहले ही या एक दो दिन बाद ऐसे आही जाते थे तो ये मैंने एक बार नहीं लगवग चार-पांच बार फॉलो किया है और मेरे साथ ये ट्रिप्स जो है ये नहीं काम किया है नहीं वर्क किया है रीजन ये हो सकता है क्योंकि मेरे वह द ब्लॉक थी तो में तो प्रोब्लम मेरी टीप ब्लॉकिच की थी तो वहां पर यह तक नहीं पता था कि मेरे सा प्रोब्लम क्या है बट मैए वीडियो देखती ती जो सब बताते थी टिप्स फॉलो करने के लिए मिए वह फॉलो करती थी क्यूंकि जब तक popिली पनाता ज जो हमें कहीं से कुछ भी पता चलता हम उसी को फॉलो करना शुरू कर देते हैं तो हां मैंने भी यह चीज फॉलो किया था है एर वाश ट्रिक्स और लगभग मैंने फॉर तू फाइफ मन्त इसे फॉलो किया था बट किसी भी मन्त में मुझे कोई भी रिजल्ट नहीं मिलता थ और वह काफी अन हाईजीनिक भी हो जाता था क्योंकि उतने दिन तक जहां आजकल हम वीक्स में मतलब की दो टाइमस अपने हेर वाश करते हैं वहां उतने दिन तक लगभग आठ नौ दिन तक दस दिन तक हेर वाश ना करना वह भी गर्मियों में तो काफी जादा दिक्कत ढरती है ने राव में में जाता हूझाँ में ओक आपना दुल जाती है झाली होती हो चाहिए तो कि दुनिया हो अपने अंधर की पार्बलमा होनी चाहें अगर आपको पता है है कि आपके लिए अदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं है आपके सारी रिपोर्ट आपके ह़़ड़न की सारी रोपोस्त सब कुछ सही है नॉर्मन है एक दम पर्फेक्ट है नु कुछ सही है रिपोर्ट नॉर्मल है बट क्यो नहीं हो रहा है इनका इसका रिजन जो है वो उन्हें भी नहीं पता है तो मैं कहूंगे कि आप यह सब जो टिप्स हैं यह सब एक बार मतलब की फॉलो करके देख सकती है कि क्या पता वर्क कर जाएं देखे हैर वाश जो ट्रिक ह कुछ ऐसी बॉड़ी से जुड़ी रहती है कि जो हमारे जो एक होते हैं वो जब मारी योटरस की लाइनिंग से जो चिपकते हैं जिससे बेपी बनता है जिससे स्वैग मतलब की वो बनता है वहां से हट जाता रहा है और जो हमारा Implantation हूआ रहता है वो फेल हो जाता है ऐसा उन यूटूबर्स का कहना है बट ऐसा कोई भी डॉक्टर के आज तक मुझे वीडियो नहीं मिला है कि कोई डॉक्टर ये आपको सजेस्ट करें कि हाँ आपको ये टिप्स ट्रिक्स फॉलो करनी चाहिए यानि कि जब तक आपका first ultrasound नहीं हो जाता है या फिर आप conceive नहीं कर पा रही है तो आप hair wash मत करिए या फिर आज तक मैंने किसी डॉक्टर को ये कहते वे नहीं सुना है कि आपने conceive ही कर लिया या आप उनके पास first time जा रही हैं विजिट करने के लिए तो वो आपसे ये कहें कि जब तक आपका first ultrasound नहीं हो जाता है हम लोग सब कुछ देखने लेते हैं कि सब कुछ ठीक है या नहीं ठीक है तब तक आप hair wash मत करिए ऐसा कुछ कहीं भी mention नहीं है क्योंकि इसका कुछ भी प्रमार नहीं है कि ये वाकई में work करता है या नहीं करता है बस कुछ चीजे होती है जो हम दूसरों की सुनते हैं और उसे follow करते हैं और बहुत लोगों को उससे result भी मिल जाता है तो उस पे हमारा विश्वास थोड़ा सा बढ़ जाता है तो मैं कह सकती हूँ कि आप ये सभी फॉलो करके देख लीजें बढ़ अगर पता है कि आपके अन्दर प्रॉब्लम ही कुछ और है आपके एंग नहीं बनन रही है या फिर एक रप्च नहीं हो रही है या तो प्र यश्ट भी प्रवलम है तो तो थारायड है दालचीनी की चाय मतलब दालचीनी का सेवन करना तो मैंने वो भी फॉलो किया था और मैं यह नहीं कहूंगी कि उससे मुझे कंसीव हो गया नहीं बिल्कुल भी नहीं हुआ बट हाँ उससे मुझे कुछ रिजल्ट अच्छे मिले थे जैसे मैं सुबह उटके कभी पानी गरम क दालचीनी और अद्रक यह सहर डाल के पी लेती थी या फिर चाय में मैंने डालचीनी डालना दालचीनी का पाउडर डालना शुरू कर दिया था यह सब तो उससे एक चीज हो था कि मेरे जो पीरियर्स थे वह थोड़े से ठीक आने लगे थे मतलब की जो उसके फ्लो होते है वो सही था ना बहुत कम था ना बहुत जादा था ऐसा कुछ नहीं था और मेरे पीरियर्स जो है वो टाइम से आते थे तो वहां पर मुझे लगता है कि उसने वर्क किया और जो थर्ड टिप्स थी लेगब दो वाल पोजिशन यानि कि आफ्टर रिलेशन अपने मतलब पैर को उपर करके थोड़ी देल लेटे रहना तो वो भी मैंने फॉलो किया था बट मैं यह नहीं कहूंगी कि उससे भी मुझे कंसीव हो गया क्योंकि इन सब टिप्स को जब मैं करके एकदम छोड़ चुकी थी एकदम मैंने हाथ जोल लिया था कि अब मुझे यह सब नहीं फॉ सूल कर सकते हैं और आपके अंदर कोई भी कमिन हो कोई बीजिक करें सो टाकरें ल मैं आप शुब्लम नहीं हो तो आप ही सारी रिपोर्ट सुह त आप ही सब फॉलो夠 हो सकता है इसमें से कुछ नच आपके लिए कर जाएए बट अगर आफको पता है कि मेरें अंदरं यह कमी है मेरे अंदर इस वज़ा से कंसीव में नहीं कर पा रही हूं तो मैं आप से कहूंगी कि पहले आप अपना ट्रेट्मेंट कराईए उसका इलाज करिए उसको सही करिए और फिर देखिए कि क्या होता है ओके फ्रेंट्स फिर मिलूंगी नए वीडियो के साथ तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा